दोस्तों नमस्कार, ये है margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन में कंप्यूटर से संबंधित कई प्रश्न पूछे जाते हैं। इसी को ध्यान में रखकर हम प्रस्तुत कर रहे हैं कम्प्यूटर जीके के महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन। इसमें हम कंप्यूटर का परिचय, इसकी विशेषताएं, कंप्यूटर के अनुप्रयोग, कंप्यूटर की पीढ़ियां यानी जनरेशन्स, कंप्यूटर के मुख्य भाग, मेमोरी एवं इसके प्रकार, कंप्यूटर की भाषाएं, इसके अलावा इंटरनेट, सोशल नेटवर्किंग साइट और कंप्यूटर संबंधी महत्वपूर्ण शब्द संक्षेप के बारे में जानेंगे। दोस्तों ये वीडियो यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा, आरओ एआरओ यानी समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, लोअर पीसीएस और अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित विभिन्न परीक्षाओं जैसे पेट परीक्षा, जूनियर असिस्टेंट, लेखपाल भर्ती तथा TET, super TET के साथ साथ बैंक, एसएससी और रेलवे द्वारा आयोजित परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं कंप्यूटर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन। दोस्तों सबसे पहले कंप्यूटर के परिचय के बारे में जान लेते हैं। कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति अंग्रेजी भाषा के शब्द कंप्यूट से हुई है। तो याद रखिए, कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति अंग्रेजी भाषा के कंप्यूट शब्द से हुई है और कंप्यूट का अर्थ होता है गणना करना। कंप्यूटर को हिंदी भाषा में दोस्तों संगणक कहा जाता है। संगणक यानी गणना में सहायक यंत्र यानी कंप्यूटर। कंप्यूटर एक ऐसा यंत्र है जो गणनाओं को शीघ्रता से और अधिक शुद्धता से संपादित करता है। दोस्तों कंप्यूटर शब्द अंग्रेजी के आठ अक्षरों से मिलकर बना है, आप जानते हैं। हालांकि कंप्यूटर शब्द अंग्रेजी का एक अर्थपूर्ण शब्द है, फिर भी कुछ लोग कंप्यूटर शब्द को विस्तृत करके उसको एक एक अक्षर से इस तरह से परिभाषित करते हैं। सी फॉर कॉमन यानी सामान्य, ओ से ऑपरेटिंग यानी परिचालनीय, एम से मशीन, पी से पार्टिकुलरिटी यानी विशेष रूप से, यू से यूज्ड यानी प्रयुक्त, आई से दो, दोस्तों टी से एक तरह से देखा जाए तो टेक्नोलॉजी यानी प्रौद्योगिकी, और एजुकेशन ई से और आर से रिसर्च यानी अनुसंधान। तो एक तरह से कंप्यूटर एक सामान्य परिचालनीय मशीन है जिसको विशेष रूप से प्रौद्योगिकी, शिक्षा और अनुसंधान कार्यों में प्रयुक्त किया जाता है। तो ये कंप्यूटर के विभिन्न जो अक्षर हैं उनसे लोगों ने सामान्य अर्थ बनाया है। कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? तो ये हैं चार्ल्स बेबेज। दोस्तों चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का जनक कहा जाता है और कंप्यूटर के क्षेत्र में 1960 से क्रांति का समय रहा है।
मैग्नेटिक डिस्क या चुंबकीय डिस्क ये आयरन ऑक्साइड की बनी होती है। डब्ल्यू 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 यानी वर्ल्ड वाइड वेब की खोज टिम बर्नर्स ली ने की थी और इंटरनेट में इसका बहुत ही महत्वपूर्ण उपयोग है। दोस्तों, कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये तिथि है दो दिसंबर को। प्रतिवर्ष दो दिसंबर को कंप्यूटर लिटरेसी डे मनाया जाता है और भारत की सिलिकॉन वैली बंगलुरु को कहा जाता है। दोस्तों देखिए, कंप्यूटर की सबसे छोटी इकाई बिट होती है और बाइट कंप्यूटर की स्मृति की मानक इकाई है। एक बाइट में आठ बिट होते हैं। एक के बी यानी एक किलोबाइट एक हज़ार चौबीस बाइट के बराबर होता है और एक एम बी यानी एक मेगाबाइट एक हज़ार चौबीस किलोबाइट के बराबर होता है। एक गीगाबाइट जिसको हम वन जी बी कहते हैं, इसमें एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट होते हैं और एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट यानी एक हज़ार चौबीस जी बी ये एक टेराबाइट यानी वन टी बी के बराबर होता है। दोस्तों, आईसी चिप जिसको इंटीग्रेटेड सर्किट चिप कहा जाता है, ये सिलिकॉन नामक अर्धचालक पदार्थ की बनी होती है और कंप्यूटर अशुद्ध यानी कंप्यूटर में पाई जाने वाली अशुद्धियों को बग कहा जाता है। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप की खोज जे एस किल्बी ने की थी। तो याद रखिएगा, आईसी चिप की खोज दोस्तों जे एस किल्बी के द्वारा की गई। कंप्यूटर के साथ सर्वाधिक गति से कार्य करने वाले प्रिंटर जो होते हैं वो लेजर प्रिंटर होते हैं। आईबीएम तो ये एक कंप्यूटर कंपनी है। ओएमआर दोस्तों, कंप्यूटर में ओएमआर शब्दावली का जो प्रयोग किया जाता है इसका पूर्ण विस्तार होता है optical mark reader. OMR sheet जो हम लोगों को भरने के लिए दी जाती है, इसकी जांच प्रक्रिया कंप्यूटर के द्वारा की जाती है। आईसी का पूरा नाम इंटीग्रेटेड सर्किट है। ईमेल का फुल फॉर्म दोस्तों देखिए, ईमेल का पूर्ण रूप इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है, शॉर्ट में इसको ईमेल कहा जाता है। डीओएस का पूरा नाम है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। और कंप्यूटर वायरस ये एक विशेष प्रकार का कंप्यूटर प्रोग्राम होता है। कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहा जाता है? सीपीयू यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। कंप्यूटर में दोस्तों पासवर्ड किसके लिए होता है? तो वो सिक्योरिटी के लिए, अनधिकृत अभिगमन से सुरक्षा प्रदान करने के लिए कंप्यूटर में पासवर्ड का प्रयोग किया जाता है। सर्च इंजन क्या है दोस्तों? याहू, गूगल, एमएसएन ये कई प्रकार के इंटरनेट सर्च इंजन हैं जिनसे हम विविध जानकारियों को अत्यंत कम सूचनाओं के साथ सर्च कर सकते हैं। दोस्तों कंप्यूटर पर परीक्षणों को सांख्यिकी परीक्षण यानी स्टैटिस्टिकल टेस्ट कहा जाता है। ये देखिए बेसिक, कोबोल, पास्कल, ये कंप्यूटर की उच्च स्तरीय भाषाएं हैं। कंप्यूटर के विकास में सबसे अधिक योगदान देने वाले वान न्यूमैन हैं। तो याद रखिएगा दोस्तों, कंप्यूटर का जनक तो चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है, लेकिन कंप्यूटर के विकास में सबसे अधिक योगदान देने वाले वान न्यूमैन हैं। भारत में प्रथम कंप्यूटर का प्रयोग भारतीय सांख्यिकी संस्थान कोलकाता में किया गया था। और कंप्यूटर द्वारा चित्र बना सकने की क्षमता को दोस्तों ग्राफिक्स कहा जाता है। कंप्यूटर ग्राफिक्स में हर चित्र प्रकाश की छोटी-छोटी वर्गाकार इकाइयों से बना होता है और इन इकाइयों को पिक्सल कहा जाता है। मोडेम क्या है? तो मोडेम का फुल फॉर्म होता है मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर। ये कंप्यूटरों को आपस में जोड़ने का उपकरण होता है जो कि टेलीफोन लाइन के साथ काम करता है। आइए दोस्तों अब कंप्यूटर की प्रमुख विशेषताओं के बारे में जान लेते हैं। कंप्यूटर दोस्तों मनुष्य की तुलना में अधिक गति से गणना कर सकता है। कंप्यूटर एक स्वचालित यंत्र है जिसमें किसी आंकड़े को एक बार इनपुट यानी इसमें दोस्तों प्रवेश करा देने के बाद यह सभी तार्किक क्रियाएं स्वयं संपादित करके आउटपुट यानी आगत निकालता है। कंप्यूटर की स्मरण शक्ति यानी मेमोरी अधिक होती है जो कंप्यूटर के मेमोरी में संग्रहित रहती है। कंप्यूटर द्वारा किए गए किसी कार्य में दोस्तों त्रुटि नहीं होती है। इसमें त्रुटि प्रोग्राम या डाटा के मानवीय त्रुटियों के कारण ही संभव है। कंप्यूटर में आंकड़ों को गोपनीय रखने के लिए पासवर्ड प्रयोग किया जाता है। इसका उपयोग ये है कि पासवर्ड जानने वाला व्यक्ति ही कंप्यूटर में संग्रहित आंकड़े और प्रोग्राम को देख सकता है। कंप्यूटर में विविधता होती है, एक समय में एक से अधिक कार्य को संपन्न किया जा सकता है और इसके अलावा कंप्यूटर वैज्ञानिक अनुसंधान में उपयोग किया जाता है। इसकी सहायता से भूकंप, तूफान और अन्य प्राकृतिक घटनाओं का पूर्वानुमान संभव है। आइए देखते हैं दोस्तों कंप्यूटर की सीमा यानी कंप्यूटर की कुछ सीमाएँ भी होती हैं। कंप्यूटर में मनुष्यों की तरह स्वयं सोचने की क्षमता नहीं होती है और ये दिए गए निर्देशों के अनुसार ही कार्य करता है। कंप्यूटर को संचालित करने के लिए विद्युत का होना आवश्यक है। विद्युत के अभाव में यह खाली डब्बे के समान है। कंप्यूटर में वायरस का खतरा होता है जो संग्रहित फाइलों को नुकसान पहुंचाते हैं। आइए दोस्तों अब कंप्यूटर के अनुप्रयोगों के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों वर्तमान में शायद ही कोई ऐसा क्षेत्र हो जहां कंप्यूटर का उपयोग न होता हो। ई गवर्नेंस यानी इलेक्ट्रॉनिक प्रशासन में नागरिकों को सरकारी सेवाएं, सरकारी कार्यकलापों की जानकारी कंप्यूटर के माध्यम से इंटरनेट द्वारा उपलब्ध कराई जाती है। शिक्षा के क्षेत्र में कंप्यूटर का प्रयोग बहुतायत से किया जा रहा है और बैंकिंग क्षेत्र में आप देखिए तो ऑनलाइन बैंकिंग, चेकों का भुगतान, एटीएम द्वारा पैसे निकालना, ये सभी कार्य कंप्यूटर से सहज या आसान हो गए हैं।
मनोरंजन में कंप्यूटर का प्रयोग सिनेमा, वीडियो गेम, टेलीविज़न कार्यक्रमों में किया जा रहा है और मल्टीमीडिया के अनुप्रयोग ने कंप्यूटर को बहुआयामी बना दिया है। दोस्तों, कंप्यूटर का जो प्रयोग है वायुयान और आरक्षण में किया जा रहा है और कंप्यूटर का प्रयोग चिकित्सा क्षेत्र में शारीरिक रोगों की पहचान करने के लिए एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, सीटी स्कैन आदि की जांच में कंप्यूटर का प्रयोग अधिकांशतः हो रहा है। कंप्यूटर का अनुप्रयोग संचार के क्षेत्र में व्यापक स्तर पर हो रहा है। आइए कंप्यूटर के उद्भव और विकास के जो चरण हैं या क्रम हैं उसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, अबेकस एक यंत्र है। सर्वप्रथम 2500 ईसा पूर्व में सरल गणना यंत्र का विकास किया गया, जिसके आविष्कर्ता के नाम पर इसका नाम अबेकस रखा गया। इसमें लकड़ी के फ्रेम में धातु के तार के सहारे लकड़ी के बने लट्टुओं को गोथ दिया जाता था और 16वीं सदी से लेकर 1970 तक समय जो है कंप्यूटर के विकास में बहुत ही महत्वपूर्ण रहा है। दोस्तों, विश्व का पहला यांत्रिक कैलकुलेटर ये 1642 से 1644 के मध्य ब्लेज पास्कल ने बनाया। इसे इस कारण से पास्कलीन भी कहा जाता है। दोस्तों, अंग्रेज वैज्ञानिक चार्ल्स बेबेज ने 1833 में अनेक वर्षों के अनुसंधान के बाद एक मशीन की परिकल्पना की जिसे एनालिटिकल इंजन कहा गया। चार्ल्स बेबेज की शिष्या लेडी एडा ऑगस्टा ने सबसे पहले कंप्यूटर प्रोग्राम तैयार किया और 1880 में हरमन होलोरिथ ने इलेक्ट्रॉनिक टेबुलेटिंग मशीन का आविष्कार किया, जो पंच कार्ड की सहायता से सारा कार्य संपादित करती थी। इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार डॉक्टर एलन एम ट्यूरिंग ने किया था। होवार्ड एल एकिन ने 1937 में मार्क वन नाम का पहला यांत्रिक कंप्यूटर बनाया था। जेपी एकर्ट और जॉन माशली ने विश्व के पहले इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर एनियाक, जिसका कि फुल फॉर्म है electronic numerical integrator and computer, इसका आविष्कार किया। इसके अलावा 1941 में जर्मन इंजीनियर <clears throat> कोनराड जूसे ने जेड थ्री का निर्माण किया, जो द्विआधारी अंकगणितीय यानी बाइनरी अर्थमेटिक और चल बिंदु अंकगणितीय संरचना पर आधारित प्रथम विद्युत यांत्रिक कंप्यूटर था। 1948 में Manchester small scale experimental machine नामक एक पहला ऐसा कंप्यूटर बना जो किसी प्रोग्राम को वैक्यूम ट्यूब में संरक्षित कर सकता था। और जॉन वान न्यूमैन ने 1945 में इडवैक यानी electronic discrete variable automatic computer का आविष्कार किया और इसमें इन्होंने बाइनरी सिस्टम और संचयित प्रोग्राम का प्रयोग किया था।
दोस्तों, कंप्यूटर की विकास यात्रा में जो है कई पीढ़ियां आईं, इनमें देख लेते हैं कंप्यूटर की पीढ़ियों के बारे में। दोस्तों, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद कंप्यूटर के विकास और आकार प्रकार में बहुत अधिक परिवर्तन हुए। तकनीकी विकास के आधार पर आधुनिक कंप्यूटर के विकास को कई भागों में विभाजित किया जा सकता है, जिसको कंप्यूटर की पीढ़ियां या जनरेशन्स कहते हैं। देखिए, पहली पीढ़ी का समय 1940 से 1956 के बीच माना जाता है। इसमें कंप्यूटरों का आकार बड़ा होता था, वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया जाता था और एयर कंडीशन अनिवार्य होता था। इसमें प्रमुख computer EDVAC, UNIVAC one, UNIVAC two, mark two, mark three और बरोज बाईस जीरो दो आदि थे। दूसरा जो है द्वितीय पीढ़ी का समय, तो ये 1956 से उन्नीस तक का समय दोस्तों द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटरों का समय था और इस पीढ़ी के कंप्यूटरों का आकार छोटा और इसमें ट्रांजिस्टर्स का प्रयोग किया जाने लगा। आई बी एम चौदह सौ एक, आई बी एम सोलह सौ दो और आई बी एम सत्तर चौरानवे इस जो है काल के या इस पीढ़ी के प्रथम प्रमुख कंप्यूटर थे। इसके अलावा दोस्तों वर्ष 1964 से 1971 के मध्य के समय को थर्ड जनरेशन कंप्यूटर के विकास का काल था। इस काल में इंटीग्रेटेड चिप यानी जो है दोस्तों इंटीग्रेटेड सर्किट जिसको कहा जाता है आईसी का विकास हुआ और इसमें आई बी एम तीन सौ साठ, आई सी एल उन्नीस सौ, पी डी पी ग्यारह पैंतालीस आदि कंप्यूटर तृतीय श्रेणी में बनाए गए। देखिए दोस्तों 1971 से वर्तमान तक का समय चतुर्थ पीढ़ी के कंप्यूटरों के विकास का है और इस काल में सिलिकॉन चिप पर हजारों एकीकृत परिपथों को लगाया गया जो माइक्रो प्रोसेसर कहलाया। पर्सनल कंप्यूटर का विकास इसी समय हुआ जो पेंटियम कहलाए और प्रमुख कंप्यूटर पेंटियम 1, 2, 3 और 4 थे। वर्तमान में और आगे दोस्तों पंचम पीढ़ी के कंप्यूटर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर आधारित हैं और इस पीढ़ी में तीव्र कंप्यूटर का विकास हो रहा है जिन्हें सुपर कंप्यूटर कहा जाता है। इसमें परम, पदम, टाइटन आदि कंप्यूटर हैं। कंप्यूटर के मुख्य भाग कौन-कौन से होते हैं जिसके द्वारा कंप्यूटर के विभिन्न कार्यों का संपादन किया जाता है उसके बारे में जानते हैं। दोस्तों कंप्यूटर के प्रमुख भागों में सीपीयू, मॉनिटर, माउस, कीबोर्ड और रैम आदि शामिल हैं। सीपीयू क्या है तो जानते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। दोस्तों कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है, इसी में प्रोसेसिंग होती है। ये कंप्यूटर का मस्तिष्क यानी जो है दिमाग कहलाता है। इसके तीन मुख्य भाग होते हैं, रजिस्टर, आंकिक और तार्किक इकाई और नियंत्रण इकाई। दोस्तों P four, Athlon, dual core आदि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के कुछ उदाहरण हैं।
कंप्यूटर का दूसरा महत्वपूर्ण भाग मॉनिटर होता है। कंप्यूटर मॉनिटर या डिस्प्ले, जिसे दृश्य प्रदर्शन इकाई कहा जाता है, वीडियो विजुअल डिस्प्ले यूनिट कहा जाता है और एक इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले डिवाइस है। पहले के मॉनिटरों में प्रदर्शन इकाई कैथोड किरण नली यानी सीआरटी से बने होती थी, जबकि आजकल मुख्यतः एलसीडी और एलईडी मॉनिटर अस्तित्व में हैं। मॉनिटर के चित्र कई सारे बिंदु या पिक्सल से बने होते हैं। रेजोल्यूशन को पिक्सल में व्यक्त किया जाता है और अधिक रेजोल्यूशन वाले मॉनिटर में पिक्सल की संख्या काफ़ी अधिक होती है और उसकी स्पष्टता बेहतर होती है। माउस, तो दोस्तों उन्नीस सौ चौरासी में पहले माउस का सर्वप्रथम प्रयोग एक एप्पल कंपनी के मैकिंटोश कंप्यूटर के साथ किया गया। ये एक छोटा उपकरण होता है जिसका उपयोग ग्राफिकल यूजर इंटरफेस में कर्सर को नियंत्रित कर टेक्स्ट, आइकन, फाइल और फोल्डर को सेलेक्ट करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण भाग कीबोर्ड है दोस्तों। यह टाइपराइटर की तरह होता है। इसका प्रयोग कंप्यूटर में सूचनाओं को प्रेषित करने के लिए किया जाता है, यानी ये इनपुट डिवाइस है। प्रिंटर, तो इसकी सहायता से कंप्यूटर में संग्रहित आंकड़ों को कागज़ पर प्रिंट किया जाता है। वर्तमान में कई प्रकार के प्रिंटर उपलब्ध हैं, जैसे dot matrix printer, laser printer और लाइन प्रिंटर। इसके अलावा डिजिटल कैमरा, दोस्तों डिजिटल कैमरा डिजिटल रूप में वीडियो या स्टिल फोटोग्राफ या दोनों लेता है और एक इलेक्ट्रॉनिक इमेज सेंसर के माध्यम से चित्रों को रिकॉर्ड कर लेता है। स्कैनर, तो ये एक ऐसी डिवाइस है जो ग्राफिक्स चित्र को डिजिटल चित्र में परिवर्तित कर देता है। तो ये थे दोस्तों कंप्यूटर के मुख्य भाग। अब आइए जानते हैं इनपुट और आउटपुट डिवाइसेज क्या हैं कंप्यूटर की शब्दावली में। दोस्तों कंप्यूटर में आंकड़ों का निवेश या इनपुट करने के लिए इनपुट और आउटपुट युक्तियों का प्रयोग किया जाता है। इनपुट युक्ति निवेश किए गए आंकड़ों को जीरो और वन बिट में परिवर्तित करती है और आउटपुट डिवाइस जीरो और वन बिट को मनुष्य के समझने योग्य भाषा में परिवर्तित करता है। इनपुट डिवाइसेज क्या हैं? तो किसी दिए गए आंकड़े या निर्देश को कंप्यूटर में निवेश करने के लिए जिन युक्तियों का प्रयोग किया जाता है इनपुट डिवाइस कहलाते हैं। प्रमुख इनपुट डिवाइस में आप देख सकते हैं mouse, keyboard, scanner, microphone, webcam, light pen और टच स्क्रीन आदि ये इनपुट डिवाइस के उदाहरण हैं। आउटपुट डिवाइस क्या हैं? तो दोस्तों इनपुट डिवाइस द्वारा प्राप्त आंकड़े या निर्देशों के परिणाम के रूप में परिवर्तित करने के लिए जो डिवाइसेज प्रयोग की जाती हैं उनको आउटपुट युक्तियां कहते हैं। Monitor, plotter, speaker, image projector और टर्मिनल ये प्रमुख आउटपुट डिवाइसेज हैं।
कंप्यूटर में दोस्तों देखिए मेमोरी का भी बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान होता है। और देखिए कंप्यूटर का वह भाग जिसमें सभी आंकड़े और निर्देशों को संग्रहित किया जाता है मेमोरी कहलाता है। मेमोरी दो प्रकार की होती है, एक तो प्राइमरी मेमोरी और दूसरा सेकेंडरी यानी द्वितीयक मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी क्या है? तो दोस्तों प्राइमरी मेमोरी जो होती है ये कंप्यूटर के सीपीयू का महत्वपूर्ण भाग है। इसे इंटरनल मेमोरी या आंतरिक मेमोरी भी कहा जाता है। किसी सूचना को इस मेमोरी की सहायता से कहीं भी प्राप्त किया जा सकता है। और प्राइमरी मेमोरी दो प्रकार की होती है, एक रोम यानी रीड ओनली मेमोरी और दूसरा रैम यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो आइए रोम और रैम के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों रोम जो है रीड ओनली मेमोरी, इस मेमोरी की सहायता से कंप्यूटर में सूचनाएं अस्थायी रूप से संग्रहित होती हैं। इसमें संग्रहित सूचना कंप्यूटर के संचालन में सहायक होती है। इसे पढ़ा जाता है लेकिन बदला नहीं जा सकता है। वीडियो गेम, डिजिटल कैमरा आदि में रोम का प्रयोग होता है। रोम के अन्य उदाहरण में देखिए PROM programmable read only memory होता है। एक तो रोम है, दूसरा प्रोम है। दोस्तों read only programmable read only memory में प्रयोगकर्ता विशेष प्रोग्राम रख सकता है। एक बार कोई प्रोग्राम अंकित होने पर वह अस्थायी हो जाता है। ई प्रोम क्या है? तो ये erasable programmable read only memory है। इसमें उपयोगकर्ता अपनी इच्छा के अनुसार जो सूचनाएं हैं उनको अल्ट्रावेट अल्ट्रावायलेट लाइट द्वारा हटा सकता है। इन्हें में पुनः सूचना संग्रहित किया जाता है। इस प्रकार की सुविधा प्रोम में नहीं होती है। ई प्रोम भी अस्थायी मेमोरी होती है। अब आइए देखते हैं रैम के बारे में। तो इसका पूर्ण विस्तार है दोस्तों रैंडम एक्सेस मेमोरी। कंप्यूटर में इस मेमोरी का प्रयोग सर्वाधिक होता है। ये मेमोरी एक चिप की तरह होती है जो मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर से बनी होती है। इसमें संग्रहित सूचनाएं अस्थायी होती हैं। जैसे ही कंप्यूटर बंद होता है सभी सूचनाएं स्वयं नष्ट हो जाती हैं। और रैम की क्षमता दो सौ छप्पन एम बी, पाँच सौ बारह एम बी, एक जी बी, दो जी बी आदि होती है। उदाहरण के रूप में देख सकते हैं डी रैम, तो dynamic random access memory D RAM है। डी डी रैम है double data random access memory और एच डी रैम दोस्तों synchronous dynamic random access memory और आर डी रैम ये Rambus dynamic random access memory है। तो अभी तक आपने प्राइमरी मेमोरी के बारे में जाना। अब आइए प्राथमिक द्वितीयक या सेकेंडरी मेमोरी, इसको सहायक मेमोरी भी कहा जाता है। सहायक मेमोरी दो प्रकार की होती है, पेन ड्राइव और हार्ड डिस्क के रूप में। देखिए पेन ड्राइव एक फ्लैश मेमोरी युक्त है। इसे सरलता से यूएसबी द्वारा फाइलों और आंकड़ों के स्थानांतरण और संग्रहण में प्रयोग किया जाता है और हार्ड डिस्क सूचनाओं को अस्थायी रूप से संग्रहित करने का अति विश्वसनीय माध्यम है।
पर्सनल कंप्यूटर के लिए कई प्रकार के हार्ड डिस्क बाजार में उपलब्ध हैं, जिन्हें विचेस्टर डिस्क कहा जाता है। अब कंप्यूटर की भाषाओं पे आते हैं दोस्तों, लैंग्वेजेज ऑफ कंप्यूटर्स। तो इनके बारे में जानते हैं कंप्यूटर की भाषाओं के बारे में। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर कंप्यूटर एक मशीन है जिसके कारण वह सामान्य बोलचाल की भाषाओं में लिखे गए प्रोग्राम को नहीं समझ सकता। इसके लिए प्रोग्राम को विशेष प्रकार की भाषाओं में लिखा जाता है और इसके अंतर्गत कंप्यूटर को ऐसे निर्देश दिए जाते हैं जिनसे वह समझ सके और उसका अनुपालन कर सके। दोस्तों, कंप्यूटर के आविष्कार से लेकर अब तक तीन प्रकार की प्रोग्रामिंग भाषाएं बनी हैं, machine language, assembly language and high level language यानी उच्च स्तरीय भाषा। मशीनी भाषा तो दोस्तों ये जीरो से एक और जीरो के समूह से बनी होती है। कंप्यूटर इसे सरलता से समझ सकता है। मशीन भाषा में प्रत्येक आदेश के दो भाग होते हैं, पहला निर्देश कोड यानी ऑपरेशन कोड और दूसरा स्थित कोड यानी लोकेशन कोड के क्रमों में व्यक्त किया जाता है। और मशीन भाषा कंप्यूटर की आंतरिक संरचना से संबंधित होती है, इसलिए एक कंप्यूटर की मशीन भाषा दूसरे कंप्यूटर की मशीन भाषा से अलग होती है। असेंबली भाषा, तो ये भाषा मशीन भाषा में आ रही बाधाओं को दूर करने के लिए खोजी गई है। असेंबली भाषा में मशीन कोड के आधार पर नेमोनिक कोड का प्रयोग किया जाता है, जिसे मानव मस्तिष्क सरलतापूर्वक पहचान सकता है। और जैसे सब यानी सब्सट्रैक्ट, जेएमपी यानी जंप और कई अन्य तरह के नेमोनिक कोड हैं जिन्हें सरलता से पहचाना और याद रखा जा सकता है। मशीनी और असेंबली भाषा कंप्यूटर की मूल संरचना से संबंध होती है और अलग-अलग संरचना वाले कंप्यूटर के लिए अलग-अलग होती है, इसलिए इनको निम्न स्तरीय भाषाएं कहा जाता है। इसके अलावा दोस्तों उच्च स्तरीय भाषाओं के बारे में जानते हैं तो प्रोग्रामिंग की निम्न स्तरीय भाषाओं के कारण जो बाधाएं आ रही थीं उनको दूर करने के लिए उच्च स्तरीय भाषा यानी हाई लेवल लैंग्वेजेस का विकास किया गया। उच्च स्तरीय भाषाएं कंप्यूटर की आंतरिक कार्यप्रणाली पर आधारित नहीं हैं और सबसे पहले उच्च स्तरीय भाषा के लिए आईबीएम ने उन्नीस सौ सत्तावन में प्रयास किया और परिणाम फोरट्रान के रूप में सामने आया। उच्च स्तरीय भाषाओं में अंग्रेजी के कुछ चुने हुए शब्दों और सरल गणित में उपयोग किए जाने वाले चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। इस भाषा के अनुप्रयोग से गणितीय समस्याओं को बहुत सरलता से हल किया जाता है, इसलिए विश्व में कठिन और व्यापक गणनाओं में इसका अधिक अनुप्रयोग किया जाता है। प्रमुख उच्च स्तरीय भाषाओं में देखा जाए तो फोरट्रान, फोरट्रान दोस्तों प्रथम उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा है। इसका पूरा नाम फार्मूला ट्रांसलेटर है और इसका विकास अमेरिका के जॉन बैकस द्वारा दिए गए सुझाव पर आईबीएम के द्वारा उन्नीस सौ सत्तावन में किया गया था।
दूसरी उच्च स्तरीय भाषा बेसिक है। वर्ष 1964 में डार्टमाउथ कॉलेज अमेरिका के थॉमस कोट्ज और डॉक्टर जॉन केमेनी ने इसे डिजाइन किया था। इसका पूरा नाम beginners all purpose symbolic instruction code यानी बेसिक है। बेसिक भाषा में लिखे गए प्रोग्राम का मशीनी भाषा में परिवर्तन इंटरप्रेटर से किया जाता है। और एक महत्वपूर्ण भाषा है दोस्तों कोबोल, तो आप जानते हैं कोबोल, ये देख सकते हैं कि इसकी खोज उन्नीस सौ उनसठ में कोडासिल समूह द्वारा की गई थी। सामान्यतः कोबोल वाणिज्यिक और सरकारी दफ्तरों में होने वाली डाटा प्रोसेसिंग के लिए सर्वाधिक उपयोग की जाती है। सी लैंग्वेज है दोस्तों, सी भाषा, ये 1972 में डेनिस रिची जो कि अमेरिका के रहने वाले थे, इन्होंने इसका विकास किया और ये कंप्यूटर की सर्वाधिक लोकप्रिय, सरल, विश्वसनीय और शक्तिशाली प्रोग्रामिंग भाषा है। इसमें लिखे गए कंप्यूटर प्रोग्राम को किसी दूसरे सिस्टम में ट्रांसफ़र करके उसे चलाया जा सकता है। और सी प्लस 1979 ईस्वी में बार्न स्ट्राट्रप द्वारा अमेरिका की बेल लेबोरेटरी में इसका विकास किया गया। सी प्लस प्लस एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग भाषा है। यह प्रोग्रामिंग भाषा सी पर आधारित होती है। इंटरफेस आधारित प्रोग्राम तैयार करने के लिए प्रायः यूजर द्वारा इसका अनुप्रयोग किया जाता है। यूनिक्स और विंडोज़ दोनों प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम पर ये उपलब्ध है। दोस्तों अल्गोल क्या है? तो एल्गोरिथमिक लैंग्वेज, इसका संक्षिप्त रूप अल्गोल है। उन्नीस सौ अट्ठावन में याद रखिएगा कि इंटरनेशनल ग्रुप नाम की कंपनी ने अल्गोल का विकास किया और इसका अनुप्रयोग जटिल बीजगणित यानी अलजेब्रा की गणनाओं में और वैज्ञानिक शोधों में प्रयोग किया जाता है। आइए जानते हैं दोस्तों इंटरनेट और इसके क्षेत्र के बारे में। देखिए, इंटरनेट केबल या टेलीफोन लाइन से जुड़े कंप्यूटरों की ऐसी विश्वव्यापी श्रृंखला है जिसके अंतर्गत किसी स्थान पर आंकड़ों और प्रोग्राम को तुरंत प्रेषित किया जा सकता है। इंटरनेट का विकास 1986 में अमेरिका के प्रतिरक्षा विभाग ने अपने आंकड़ों को विभिन्न विभागों में भेजने और प्राप्त करने के लिए किया था। इंटरनेट जाल को फैलाने में बेल लैब्स ने महत्वपूर्ण प्रयास किया था। इंटरनेट की सहायता से व्यक्ति घर बैठे देश विदेश के सभी प्रकार के समाचार की जानकारी प्राप्त कर सकता है। दोस्तों उन्नीस सौ सत्तासी अट्ठासी में सीमित स्तर पर इंटरनेट का प्रारंभ हुआ और 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को वी एस एन एल विदेश संचार निगम लिमिटेड द्वारा गेटवे इंटरनेट सेवा की शुरुआत की गई। 1 नवंबर उन्नीस सौ अट्ठावन को भारत में इंटरनेट सेवा निजी क्षेत्र के लिए खोल गई, खोल दी गई और 31 अक्टूबर 2003 तक इसे लाइसेंस मुक्त कर दिया गया। और दोस्तों इंटरनेट का प्रारंभिक नाम क्या था आपको बता दें तो ये था अर्पानेट। देखिए A R P A N E T, ARPANET, ये दोस्तों इंटरनेट का शुरुआती नाम था।
आइए इंटरनेट के अनुप्रयोग के बारे में जानते हैं। दोस्तों, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के युग में इंटरनेट का अनुप्रयोग व्यापक हुआ है। व्यवसाय, शिक्षा, बैंकिंग, प्रशासनिक क्षेत्र में इसका प्रयोग बढ़ा है। और दोस्तों देखिए, इसका प्रयोग, इंटरनेट का प्रयोग कहाँ-कहाँ किया जा सकता है। ई बैंकिंग यानी नेट बैंकिंग में इंटरनेट के प्रयोग से बैंकिंग क्षेत्र में बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ है। Core banking, ATM, mobile banking, इसके माध्यम से उपभोक्ता अपने खाता संबंधी सूचनाओं को सरलता से प्राप्त कर सकता है। ई गवर्नेंस इंटरनेट के अनुप्रयोग से प्रशासनिक क्षेत्र अछूता नहीं है। किसी भी विभाग से संबंधित जानकारी विभाग पर वेबसाइट पर उपलब्ध रहती है, जिसे कहीं से भी प्राप्त किया जा सकता है। ई कॉमर्स इंटरनेट का अनुप्रयोग व्यावसायिक संगठनों में व्यापक स्तर पर किया जा रहा है। ईमेल तो आप जानते हैं, इंटरनेट की सहायता से दूसरे स्थान पर संदेश को आसानी से भेजा जा सकता है। इसमें टेक्स्ट, इमेज, वीडियो सभी कुछ भेजा जा सकता है। दोस्तों 1972 में ई टॉमलिंसन ने ईमेल की खोज की थी। विज्ञापन तो एडवर्टीजमेंट का कार्य भी दोस्तों सरकारी विभाग, व्यावसायिक संस्थान इंटरनेट के माध्यम से विज्ञापन प्रसारित करते हैं, जिनकी जानकारी संबंधित विभाग या संस्था की वेबसाइट से प्राप्त की जाती है। इसके अलावा मार्केटिंग में इंटरनेट बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया है। इंटरनेट की सहायता से घर बैठे ऑनलाइन खरीदारी की जा सकती है। मोडेम के बारे में जानते हैं दोस्तों, मोडेम क्या होता है? तो मोडेम, जिसका फुल फॉर्म है मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर, इसका संक्षिप्त रूप है। मोडेम वह युक्ति है जो एक कंप्यूटर के डिजिटल संकेतों को एनालॉग संकेतों में बदलकर टेलीफोन या केबल लाइनों से प्राप्त एनालॉग संकेतों को डिजिटल संकेतों में बदलकर उसे कंप्यूटर के प्रयोग के योग्य बनाती है। मोडेम का विकास उन्नीस सौ अट्ठावन में हुआ था अमेरिका में, और उन्नीस सौ बासठ में प्रथम व्यावसायिक मोडेम द बेल 103 का निर्माण हुआ था। सोशल नेटवर्किंग, दोस्तों देखिए वर्तमान में सोशल नेटवर्किंग अभिव्यक्ति के महत्वपूर्ण साधन के रूप में उभरा है। आधुनिक संचार के माध्यम ने इसे सहज बना दिया है। प्रमुख सोशल नेटवर्किंग साइटों के बारे में जानते हैं तो फेसबुक, दोस्तों फेसबुक एक ऑनलाइन सोशल नेटवर्किंग साइट है। इसकी सहायता से मित्रों परिचितों के मध्य संचार किया जाता है। अमेरिका के Mark Zuckerberg, Eduardo Saverin, Dustin Moskovitz और क्रिस ह्यूज ने इसकी स्थापना की थी। 4 फरवरी 2004 को फेसबुक लॉन्च किया गया था और फेसबुक का मुख्यालय मेनलो पार्क कैलिफोर्निया में स्थित है। दोस्तों फेसबुक ने अभी अपनी पेरेंट कंपनी का नाम फेसबुक से बदलकर मेटा कर लिया है। वर्तमान में फेसबुक के चेयरमैन और मुख्य कार्यकारी अधिकारी मार्क जुकरबर्ग हैं और नवंबर 2020 तक लगभग 2.7 बिलियन लोग फेसबुक के प्रयोक्ता बन चुके हैं।
दूसरा महत्वपूर्ण सोशल नेटवर्किंग साइट है ट्विटर। दोस्तों, फेसबुक के समान ट्विटर भी एक online micro blogging social networking site है। इस साइट के उपभोक्ता अपने विचारों की अभिव्यक्ति लिख कर ट्वीट करते हैं। मार्क दो हज़ार मार्च 2006 को Jack Dorsey, Noah Glass, Evan Williams और बिज स्टोन ने इसे स्थापित किया था और वर्तमान में ट्विटर के चेयरमैन ओमिद कार्डेस्तानी और इसके मुख्य कार्यकारी अधिकारी जैक डोरसे हैं। दोस्तों, ट्विटर का मुख्यालय सैन फ्रांसिस्को, कैलिफोर्निया में है और 2019 तक 336 मिलियन लोग इससे जुड़ चुके हैं। इसके अलावा आरकुट, तो देखिए दोस्तों, आरकुट महत्वपूर्ण सोशल नेटवर्किंग साइट है जो गूगल द्वारा संचालित किया जाता है। आरकुट सेवा उपयोगकर्ता को नए और पुराने मित्रों से मिलने और संबंधों में दृढ़ता स्थापित करने में सहायता करती है। आरकुट एक व्यावसायिक सोशल नेटवर्किंग साइट है जो गूगल द्वारा 24 जनवरी 2004 को स्थापित की गई। आरकुट 48 भाषाओं में उपलब्ध साइट है और गूगल ने 30 सितंबर 2014 को आरकुट को बंद करने की घोषणा की। अब आइए देख लेते हैं दोस्तों कंप्यूटर से संबंधित महत्वपूर्ण शब्द संक्षेपों के बारे में जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और परीक्षाओं में भी इनसे प्रश्न पूछे जाते हैं। A L U arithmetic logic unit, A T M तो दोस्तों asynchronous transfer mode automated teller machine, basic तो beginners all purpose symbolic instruction code, B C D यानी binary coded decimal, B P I bits per inch और B P S bits per second. इसके अलावा सी डी, इसका फुल फॉर्म है compact disc, C DAC centre for development of advance computing, C D ROM compact disc read only memory, COBOL इसका फुल फॉर्म है common business oriented language, C P U ये महत्वपूर्ण भाग है central processing unit, D T P desktop publishing, D V D यानी डिजिटल वीडियो वर्सेटाइल डिस्क। याद रखिएगा डीवीडी का फुल फॉर्म है डिजिटल वीडियो डिस्क या digital versatile disc. E business यानी electronic business, e commerce electronic commerce और ईमेल का फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक मेल। इनिएक तो electronic numerical integrator and computer और एफडी का फुल फॉर्म है फ्लॉपी डिस्क। एफएम तो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, एफटीपी का मतलब है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, जीबी यानी गीगाबाइट, एचटीएमएल यानी hyper text markup language, HTTP hyper text transfer protocol और आईबीएम जो कंपनी सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर बनाई थी उसका नाम है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स। आईपी तो दोस्तों आईपी का पूर्ण विस्तार है इंटरनेट प्रोटोकॉल। आईएसडीएन का है integrated service digital network.
आईएसपी का पूर्ण विस्तार है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर और आईटी यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। केबी का फुल फॉर्म है किलोबाइट, ये मेमोरी की इकाई है। लैन यानी लोकल एरिया नेटवर्क और मोडेम मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर। पीडीएफ क्या है तो पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट है पीडीएफ का फुल फॉर्म। और रैम दोस्तों रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है। ROM read only memory. TB ये मेमोरी की इकाई है, जो है टेराबाइट होता है। यूपीएस यानी अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई को यूपीएस कहा जाता है। वैन ये वाइड एरिया नेटवर्क है। डब्ल्यूएलएल यानी वायरलेस लोकल लूप है। डब्ल्यू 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 ये वर्ल्ड वाइड वेब है। और टू जी का मतलब second generation wireless networking technology. Three G का मतलब है दोस्तों third generation wireless networking technology. तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। इसमें आपने देखा विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के लिए कंप्यूटर आधारित महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन जो आपके आगामी परीक्षाओं में बहुत ही उपयोगी है। ये प्रश्न आप तैयार कर लीजिएगा ताकि परीक्षाओं में यदि ये प्रश्न पूछे जाएं तो आप इनको सही सही अटेम्प्ट कर सकें। दोस्तों margdarshan for civil services YouTube के साथ साथ ट्विटर पर भी सक्रिय है, वहाँ पर हमारा चैनल है, वहाँ पे आप बहुत सारे जो स्टडी मटेरियल हैं उनका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा अपने प्रश्न भेज सकते हैं हमारे परीक्षा ग्रुप पर, जो आपकी समस्याएं हों और पढ़ाई में किसी तरह की समस्या हो, तैयारी में किसी तरह की समस्या हो, किसी स्टडी मटेरियल के बारे में जानकारी लेना हो तो हमें वहाँ पे आप यूट्यूब पे कमेंट कर सकते हैं, हमारे फेसबुक पर। इसके अलावा हमारे ट्विट Telegram margdarshan for civil services पे संपर्क कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।